हेलो दोस्तों, welcome back to your channel art insane. So आज की ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको still life के बारे में पूरी नॉलेज दूंगा कि still life में आपको किस तरीके से still life के एग्ज़ाम को क्रैक करना है, उससे रिलेटेड कुछ टिप्स और ट्रिक्स जो है मैं इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। सो बहुत सारी इस वीडियो के अंदर टिप्स होने वाली है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखना, बहुत मज़ा आएगा वीडियो में। सबसे पहले देखते हैं still life, ठीक है, कि still life होती क्या है। बहुत से बच्चों को यही नहीं पता होता कि still life होती क्या है। उसके कुछ बेसिक्स देख लेते हैं। still life क्या होती है, जैसा कि नाम से आपको दिख रहा है still life, यानी कि जो चीज़ स्टिल है, जो चीज़ चलती नहीं है, फिरती नहीं है, सांस नहीं लेती, इसमें जान नहीं होती, निर्जीव हम जिसको बोल सकते हैं, नॉन लिविंग थिंग, कोई भी ऑब्जेक्ट होगी उसको हम still life बोलते हैं। नाम से दिख रहा है still life, ना चलने वाली लाइफ जो स्टिल रहती है एक ही जगह पे, ठीक है। अगर आप किसी ऑब्जेक्ट को रख दोगे कहीं पे तो खुद से चल के कहीं जाएगा नहीं, वो वहीं पे रहेगा वो, ठीक है। टिप है उसके ऊपर हम देख लेते हैं। ड्रॉ एनी ऑब्जेक्ट, जिसके ऊपर मैं बात करूँगा कि आपको कोई भी, अगर आप प्रैक्टिस करो ना तो घर में कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको ड्रॉ करो। ऐसा मत सोचो कि मेरे पास ये नहीं है या मेरे पास वो नहीं है। जो चीज़ सामने दिख रही है उस टाइम, उसी मोमेंट पे उसको ड्रॉ कर दो, ज़्यादा सोचो मत उसके बारे में। प्लस आप लाइव से ड्रॉ करो, यानी कि आप कोई भी ऑब्जेक्ट लाइव रख के ही उसको ड्रॉ करो। ऐसा नहीं है कि फ़ोटो से ही ड्रॉ कर रहे हो हर चीज़ को, क्योंकि अगर फ़ोटो से ड्रॉ करोगे और वहाँ पे जब आपके सामने कोई ऑब्जेक्ट पड़ी होगी तो आप उसको अंडरस्टैंड नहीं कर पाओगे कि उसको कैसे ड्रॉ करना है, क्योंकि आपको फ़ोटो से ही आदत पड़ी हुई है उस चीज़ की, ठीक है। तो ये एक आपको हैबिट डेवलप करनी है कि आपको लाइव ही ड्रॉ करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइव ही ड्रॉ करना है, ठीक है। और रैपिड स्केचिंग करो ज़्यादा ज़्यादा, यानी कि क्विक स्केचेस करो ऑब्जेक्ट के। एक स्केच होता है कि हम फिगर की बाहर जाते हैं और फिगर की ड्राइंग करते हैं, पर इस still life में आपको ऑब्जेक्ट की ड्राइंग करनी है। कोई भी ऑब्जेक्ट आपके सामने पड़ी हुई है और ये आप इजीली घर में कर सकते हो। जैसे मेरे सामने अभी एक बोतल रखी है, कैमरा रखा है, ठीक है, और लाइट रखी है, तो मैं इसी को ड्रॉ करूँगा। इस तरीके से आपको सामने रखी हुई चीज़ों को शिकार बनाना है, उनको ड्रॉ करना है फटाफट। दस से पंद्रह मिनट का टाइमर लगाना है, उनको जल्द से जल्दी, जल्दी से जल्दी उसको बेसिकली ड्राइंग करने की आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं कॉम्पोजिशन के ऊपर। अब देखो, जब भी हम still life बना रहे हैं तो हमें कॉम्पोजिशन का ध्यान रखना है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर कॉम्पोजिशन का एग्ज़ाम तो दूसरा होता है हमारा, पेंटिंग वाला जो होता है, लेकिन आप यहाँ गलत हो, क्योंकि कॉम्पोजिशन हर एक चीज़ में होती है। कॉम्पोजिशन आपके आ, हर एक ऑब्जेक्ट में है। अगर आप कुछ भी देख रहे हो ना, हर चीज़ में कॉम्पोजिशन है। तो बच्चे क्या करते हैं, जब भी वो पेपर पे still life बनाते हैं तो वो ऑब्जेक्ट जो है बड़ी हो जाती है इतनी और वो पेपर से बाहर निकल जाती है। उसके लिए, उस चीज़ से बचने के लिए आपको हर एक चीज़ की मेजरमेंट करके रखनी है, ठीक है। अगर मान के चलो कोई पेपर है, मैं अगर दिखा, ये पेपर है, ठीक है, तो इस पेपर पे हमें ये इस तरीके से एक इंच यहाँ, एक इंच यहाँ, एक इंच यहाँ और एक इंच यहाँ पे नीचे दो इंच छोड़ सकते हो। तो ऐसे थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ना है, जैसे कि आप फ्रेम कर रहे हो उसको। प्लस यहाँ पे आपको वो ऑब्जेक्ट बनानी है और इस एक तरह से आपने बॉक्स बना दिया, इस बॉक्स के अंदर ही वो ऑब्जेक्ट होनी चाहिए, इसे बाहर नहीं जानी चाहिए। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है जब भी आप कुछ भी बना रहे हो तो। और वहाँ पे आप आ, कुछ मार्किंग वगैरह कर सकते हो कि यहीं तक इतना बड़ा बनाना है, या इतना बड़ा बनाना है, या इतना बड़ा बनाना है। इस तरीके से आपको ध्यान रखना है कि आपका ऑब्जेक्ट बाहर ना जाए, ठीक है। उससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी टिप्स होती हैं, ट्रिक्स होती है, मेथड्स और टेक्निक्स होती हैं, ठीक है, जो मैं अपने आने वाली वीडियोस में प्रैक्टिकली करके बताऊंगा आपको किस तरीके से होता है। और अब आपको मेजरमेंट का ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको कोई भी पेंसिल या पेन ले रहे हो जिससे आप उसको ड्रॉ करोगे, इस तरीके से ऐसे सीधा रखना है हाथ को, ठीक है, एक आंख बंद करनी है और अपने थंब से इस तरीके से मेजर करना है ऑब्जेक्ट को। कि मान के चलो अगर ये मेरे सामने अगर एक बोतल रखी हुई है तो इसका ये ऊपरी भाग इतना है, ठीक है, और इसको मैं तीन बार कर लूँगा, कहाँ तक आ रहा है, तो ये एक दो तीन, तो तीन बार में यहाँ तक आ रही है, तो मैं पेपर पर रखूँगा एक दो और तीन। इस तरीके से आप मेजर करोगे। अब देखो मज़े की बात देखो, बहुत से बच्चे बोलते हैं कि हमारा पेपर छोटा है, हमें छोटा बनाना है या हमें बड़ा बनाना है, तो कैसे करेंगे। अब देखो जब आपके पास जो ऑब्जेक्ट रखी हुई है ना, बेसिकली वो इतनी बड़ी होती है कि आपका जो ए टू साइज़ का पेपर होता है ना उसमें फिट हो जाती हैं वो, ठीक है। वो ऑब्जेक्ट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, तो बेसिकली जो ऑब्जेक्ट का साइज़ एग्जैक्ट जो साइज़ वहाँ रखा हुआ है वही साइज़ आपके पेपर पे आएगा, तो आपको मेजरमेंट में इतनी ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं वहाँ पे। हो सकता है थोड़ा बहुत छोटा बड़ा हो जाए, क्योंकि आपका जो साइज़ होता है ना वो ए टू साइज़ होता है पेपर का। बहुत से बच्चे क्या गलती करते हैं ना, ये भी एक एडवाइस है मेरी इस वीडियो के अंदर, कि वो ए थ्री साइज़ पे प्रैक्टिस करते हैं, ए फोर साइज़ पे प्रैक्टिस करते हैं still life की, जो टोटली रॉन्ग है। आपको प्रैक्टिस करनी है ए टू साइज़ के पेपर के ऊपर, चाहे आप कार्ट्रिज पे करो या न्यूज़ प्रिंट पे करो, ठीक है, लेकिन आपको साइज़ ए टू साइज़ ही रखना है। आपको बोर्ड लेके जाना है अपना, ड्राइंग बोर्ड भूलना नहीं है बिल्कुल भी ले जाना, ए टू साइज़ का ड्राइंग बोर्ड लेना है और उसी ए टू साइज़ पे वो आपको एक कार्ट्रिज शीट देंगे, उसी पे आपको पूरे पे still life बनानी है। कई बार तो बहुत से बच्चे गलती ये करते हैं कि बहुत छोटू सा बना के आ जाते हैं, इत्तू सा बना देंगे वो, बाकी के पेपर पे क्या बनाओगे आप, ठीक है, जो इतना आपने खाली जगह छोड़ी है वहाँ पे आप किसी का घर तो नहीं बना के आ रहे हो, कोई सीनरी थोड़ी ना बनाओगे। तो हर एक बेसिकली कॉम्पोजिशन का मतलब ही यही है कि आपने जो पेपर छोड़ रखा है ना, यानी कि जो पीछे का बैकग्राउंड है, इसको हम नेगेटिव स्पेस बोलते हैं, ठीक है। तो ये नेगेटिव स्पेस आपको इस तरीके से बैलेंस रखना है कि जो ऑब्जेक्ट है आपका वो पॉजिटिव स्पेस है, पीछे का जो नेगेटिव स्पेस है वो बैलेंस रहे। ऐसा ना हो कि नेगेटिव स्पेस बहुत ज़्यादा छूट रहा है या बाहर जा रहा है, वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, ये चीज़ें आपको मैनेज करके चलनी पड़ेंगी। थोड़ा सा कॉमन सेंस का आपको ध्यान रखना है कि आपको जो चीज़ दिख रही है, कॉम्पोजिशन बहुत हद तक कॉमन सेंस की बात है, एक सेंस डेवलप होती है कि आपका दिमाग पहचान लेता है यार ये कुछ गलत है, कुछ कुछ ना गड़बड़ है इसमें, वो चीज़ मज़ा नहीं आ रहा।
तो वो जो चीज़ होती है ना कि आपका दिमाग बोलता है कि मज़ा नहीं आ रहा, कुछ गलत है, उसकी सुन लेना वहाँ पे पेपर के टाइम पे ना, और अपनी सेंस का यूज़ करना है, कॉमन सेंस का, कि ऑब्जेक्ट उसके अंदर फिट हो जाए ए टू साइज़ के पेपर के ऊपर, जो भी आपको ग्राउंड दे रखा है वहाँ पे बनाने के लिए। ओके, सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एडवाइस है और बच्चे मोस्टली यही सारी गलतियाँ करते हैं, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। अगली हम अपनी एडवाइस की तरफ चलते हैं कि अगली चीज़ें आपको क्या चीज़ करनी है। Don't waste your time on measurement. अभी आप बोलोगे सर ये तो कॉन्ट्रडिक्शन होगी आपकी टिप्स के अंदर, पहले आप बता रहे थे कि आपको मेजरमेंट में टाइम लगाना है, मतलब मेजरमेंट करना है, फिर आप बोल रहे हो कि मेजरमेंट में टाइम वेस्ट नहीं करना। तो देखो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आप मेजरमेंट में का मतलब है कि आप ये नहीं कि आप पूरे दिन मेजरमेंट ही कर रहे हो पेपर पे ऐसे ऐसे करके, आपने पूरा टाइम सिर्फ मेजरमेंट में ही ख़राब कर दिया, पंद्रह बीस मिनट लगा दी। नहीं, ये नहीं करना आपको। आपको पंद्रह बीस मिनट में तो आपकी ड्राइंग ख़त्म हो जानी चाहिए। आपको मेजरमेंट के लिए सिर्फ दो चार या पाँच मिनट ही देने चाहिए, इससे ज़्यादा आपको मेजरमेंट में टाइम नहीं देना चाहिए, अदरवाइज़ आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो सिर्फ मेजरमेंट कर करके, ठीक है। अब देखो जब भी आप पेंसिल लेके जाते हो ना, पेंसिल बता देता हूँ आपको, ये आर्ट लाइन की पेंसिल है, ये आप लेके जा सकते हो जब आप एग्ज़ाम देने जा रहे हो, तो मस्त अपना आर्ट लाइन की पेंसिल ले जाओ, सस्ती भी आती है और अच्छा काम करती है ये, ठीक है। ये पेंसिल लेके जा सकते हो। दूसरी चीज़, हर एक पेंसिल की एक जोड़ी लेके जाओ, जैसे कि ये मेरे पास ये फोर बी है, तो मैं क्या करूँगा, इस फोर बी की एक और फोर बी लेके जाऊँगा, ठीक है। तो दो पेंसिल होनी चाहिए आपके पास एक सेम ग्रेड की, उनको आपको घर से ऐसे लंबा सा शार्प करना है, इतना लंबा शार्प करके लेके जाना है, और घर से लेके जाना है दोनों को शार्प करके। अगर आप एग्ज़ाम कर रहे हो, शेडिंग कर रहे हो ऐसे, ठीक है, तो या ड्रॉ कर रहे हो, अगर वो निप टूट जाती है पेंसिल का, ये ग्रेफाइट टूट गया, तो उसको छीलने नहीं बैठना वहाँ पे, दूसरी पेंसिल उठाई और काम करना चालू कर दिया। ऐसे आप उसके बाद हम चलते हैं, अपना हाथ गर्म कर लो। जब भी आप, आप एग्ज़ाम देने वाले हो तो उससे थोड़ा सा टाइम पहले आपको टाइम मिलता है, दस पंद्रह मिनट का, बीस मिनट का, जब आप क्लासरूम में बैठे होते हो या आप दोस्तों के साथ हो, आप बात कर रहे हो, उसी टाइम पे कोई भी रफ पेपर लो, उस पर इस तरीके से स्ट्रोक्स की प्रैक्टिस करो, लाइंस की प्रैक्टिस करो, सर्कल्स की प्रैक्टिस करो, ताकि आपका हाथ थोड़ा गर्म हो जाए। हाथ गर्म कर लो, ठीक है। हाथ गर्म करने से मेरा मतलब ये नहीं कि आप उस पर प्रेस रख दो, मजाक कर रहा था, थोड़ा पेंसिल से इस तरीके से, इस तरीके से थोड़ा हाथ में गर्मी ले आओ, क्योंकि जब आप स्केचिंग करोगे तो हाथ रुकेगा नहीं, थोड़ा हाथ में थोड़ी, हाथ थोड़ा गर्म रहना चाहिए जब आप उसको ड्रॉ कर रहे हो वहाँ पे। जैसे कि आप एक्सरसाइज करते हो, ठीक है, तो जिम जा जिम जाते हो तो उस, उसके टाइम पे क्या होता है कि आप पहले वार्म अप करके अपनी बॉडी को गर्म करते हो थोड़ा ना, फिर उसके बाद आप एक्सरसाइज स्टार्ट करो। आपको वैल्यूज़ की समझ होनी चाहिए। वैल्यू का मतलब होता है डार्क टू लाइट, यानी कि डार्क कितना रखना है, लाइट कितना रखना है, मीडियम कितना रखना है। तो ये वैल्यूज़ की आपको समझ होनी चाहिए कि आप ज़्यादा डार्क ना दो, ठीक है, कई जगहों पे जहाँ पे लाइट है वहाँ डार्क ना कर दो, और जहाँ पे लाइट है वहाँ पे मीडियम टोन ना दे दो। दिक्कत आती है बच्चे लाइट और डार्क का तो समझ लेते हैं, लेकिन जो मिडल वैल्यूज़ होती है ना वो आपको दिक्कत करती हैं कि मिडल में कितनी रखनी है वैल्यूज़।
तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि मिडल वैल्यूज़ को सही से कंट्रोल करना आपको सीखना पड़ेगा, जो कि आप शेडिंग की प्रैक्टिस करोगे ज़्यादा ज़्यादा तो उससे आपको आ जाएगा, या वैल्यूज़ की प्रैक्टिस करोगे तो। इसमें और एडवांस स्टडीज़ होती हैं वैल्यूज़ को समझने के लिए, ठीक है। इसमें nine value, five value, three values की स्टडीज़ होती हैं जो आपको करवाई जाती है, ठीक है। बहुत सारी सीक्रेट टेक्निक्स भी होती हैं इसके अंदर। और अगर आप चाहते हो कि आप नेक्स्ट लेवल पे सीखो, आप स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हो, ठीक है, still life को इम्प्रूव करना चाहते हो, कॉम्पोजिशन सीखना चाहते हो, तो उसके लिए आप हमारी एंट्रेंस क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। अभी बैच की जो बैच के जो एडमिशन्स हैं वो ओपन हो चुके हैं, ठीक है। सो आप क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। क्लासेस में आपको स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखाऊंगा कि आपको किस तरीके से इम्प्रूव करना है। जो हमारी अकेडमी की क्लासेस होती हैं, art insane अकेडमी की, बेसिकली उसमें आपको मैं ही सिखाता हूँ और बेसिक से लेकर एडवांस तक आपको पूरी एक गाइडेंस मिलती है, ठीक है। लाइव क्लासेस होती हैं वो, आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही क्लासेस कर सकते हो। अगर आप दिल्ली में हो तो आप ऑफलाइन क्लासेस ले सकते हो, आप दिल्ली से बाहर हो तो ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो। आप मेरे स्टूडेंट्स का काम देख सकते हो, ठीक है, कुछ ही मंथ में उन्होंने किस लेवल पे इम्प्रूव किया है, किस लेवल की उनकी अचीवमेंट है, कैसे उन्होंने अपने एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक किया है, ठीक है, बहुत से बच्चों ने। तो आप भी जो है क्रैक कर सकते हो, ठीक है। हमारी जो है क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो आप, बैच अभी ओपन है। और क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए नीचे आपको अकेडमी का नंबर शो हो रहा होगा। जो क्लासेस में होता है ना, आपको बहुत सारी सीक्रेट टेक्निक सिखाई जाती हैं, जो वो थोड़ी एडवांस टेक्निक्स होती हैं जो आपको क्लासेस में सिखाई जाती हैं, जिससे आपका काम बहुत ज़्यादा इंप्रूव होता है। प्लस आपको गाइडेंस मिलती है, आपकी आप और ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे सीख सको, ठीक है। तो उसके लिए आप नीचे अकेडमी का नंबर शो हो रहा है, आप मैसेज कर देना व्हाट्सएप पे BFA क्लासेस के लिए, और आपको जो है जो भी इन्फॉर्मेशन होगी क्लासेस की वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, ठीक है। सो अब हम हमारी अपनी नेक्स्ट टिप की तरफ चलते हैं कि हमारी नेक्स्ट टिप क्या है। नेक्स्ट टिप हमारी शेडिंग के ऊपर है, और शेडिंग आपको किस तरीके से करनी है, बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं इसके अंदर, ठीक है। शेडिंग आपको ऐसे स्ट्रोक्स में करनी है, ठीक है, इस तरीके से ये स्ट्रोक्स में दे रहा हूँ ना, ऐसे ऐसे पेंडुलम की तरह हाथ चलाना है, और स्ट्रोक्स आपके 45 डिग्री के एंगल पे रहने चाहिए इस तरीके से, ठीक है। 90 डिग्री पे नहीं होने चाहिए, ऐसे नहीं होने चाहिए, ऐसे नहीं होने चाहिए। अब बहुत से बच्चे बोलते हैं कि सर मैं हैचिंग कर सकता हूँ क्या इसमें, तो आपको हैचिंग बिल्कुल नहीं करनी है। हैचिंग करने का एक रीज़न, ना करने का एक रीज़न ये है कि हैचिंग थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है जब आप आपको कम टाइम दिया गया एग्ज़ाम में, ठीक है। आप हैचिंग कर रहे हो ऐसे ऐसे करके, फिर आप उसमें क्रॉस हैचिंग लगा रहे हो, कहीं डार्क कर रहे हो, कहीं लाइट कर रहे हो, कई बार बच्चे उसको संभाल नहीं पाते। हैचिंग थोड़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है और थोड़ी ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाती है उसमें अच्छा काम निकालना। और तो मैं आपसे इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको इस तरीके से 45 के एंगल में ही, स्ट्रोक्स में ही शेडिंग करनी है। प्लस जो BFA के एंट्रेंस एग्ज़ाम वाले जो आपके टीचर्स होते हैं वो ये देखते हैं कि जो स्ट्रोक में बच्चे ने शेडिंग करी है इसके स्ट्रोक्स में कितनी पावर है, ठीक है। वो आपकी पावर देखते हैं कि स्ट्रोक्स में आपका कॉन्फिडेंस कितना है शेडिंग करते टाइम, ये सब चीज़ें वो देखते हैं।
आपको क्या नहीं करना, आपको ब्लेंडिंग नहीं करनी। बहुत से बच्चे ब्लेंडिंग स्टैम्प उठा के ले जाएंगे या कुछ भी ऐसे ले जाएंगे, उसको फिर ब्लेंड करेंगे वहाँ पे जाके, तो आपको ब्लेंडिंग नहीं करनी है। इरेजर का यूज़ नहीं करना उसमें, ज़्यादा हाईलाइट देने के लिए आप इरेजर मारते हो, क्योंकि इरेजर से आपका काम बहुत ज़्यादा कई बार गंदा दिखने लगता है जब आप ज़्यादा इरेजर उसमें मार देते हो। कई बार डार्क एरियाज़ में बच्चे जो है इरेजर मार देते हैं। आप ड्राइंग में इरेजर का यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप हाईलाइट में मतलब ओवर यूज़ नहीं कर सकते। इरेजर आपको बहुत संभल के यूज़ करनी है जब आप हाईलाइट देने के लिए उसको यूज़ कर रहे हो तो। ऐसा ना हो कि इरेजर बहुत ज़्यादा शार्प एज क्रिएट कर रही है, वो अलग से पता लग रहा है कि हाँ इरेजर यूज़ करिए बच्चे ने बहुत गंदी तरीके से। तो इरेजर का आपको सही तरीके से यूज़ करना है, गलत तरीके से यूज़ नहीं करना, वरना काम आपका अच्छा होने की बजाय और ख़राब दिखने लगेगा उसमें। तो वो पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि इरेजर को सही यूज़ करना है और ब्लेंडिंग नहीं करनी है। शेडिंग को ऐसे घिस घिस के शेडिंग नहीं करनी, क्रॉस हैचिंग नहीं करनी, सिर्फ एक ही तरीके की शेडिंग है जो आपको ध्यान में रखनी है, 45 एंगल की, ठीक है। ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है दिमाग को ना कि ये शेडिंग कर लूँ या वो शेडिंग कर लूँ। बहुत से बच्चे आते हैं, काम करते हैं, आप दूसरों का काम देखते हो कि कोई ऐसे शेडिंग कर रहा है, कोई वैसे शेडिंग कर रहा है, तो आप भी मैनिपुलेट होने लगते हो कि क्या मैं कुछ गलत कर रहा हूँ, मैं मैं भी थोड़ा ऐसे कर लेता हूँ, मैं भी थोड़ा ऐसे कर लेता हूँ। ऐसा नहीं करना है। बहुत से बच्चे होते हैं जो विदाउट गाइडेंस आते हैं तो वो कुछ भी करते हैं, तो वो चीज़ें आपको नहीं करनी। आपने प्रॉपर गाइडेंस ली है, आप आपने मेरे चैनल में बहुत सारी वीडियोस देखी हैं, अगर आप मेरे स्टूडेंट्स हो, ठीक है, तो आपको एक प्रॉपर गाइडेंस मिली हुई है, तो आपको उसी के तहत चलना है और वो चीज़ आपको फॉलो करनी है उसमें। दूसरों का काम देख के आपको कंफ्यूज नहीं होना वहाँ पे। बहुत से बच्चे ऐसे वहाँ पे आएंगे, बहुत बड़े बड़े बालों वाले, एकदम भयानक, इतना सारा सामान लेके आएंगे, एकदम बिखेर देंगे लाके। उन बच्चों से आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है, ठीक है। कुछ बच्चे होंगे जो ऐसे ऐसे मेजर कर रहे हैं, पता नहीं क्या उछल कूद कर रहे हैं, उनको देख के डरना नहीं है आपको। आपको अपने पे ही फोकस रखना है, दूसरों को तरफ यहाँ वहाँ इधर उधर नहीं करना। अर्जुन की तरह बस अपने लक्ष्य पे फोकस करो, चिड़िया के आँख पे फोकस करो बस। वो जो ऑब्जेक्ट रखी है ना, तीन चार जो भी ऑब्जेक्ट रखी है उन पे फोकस करना है। अब बोलोगे सर ऑब्जेक्ट क्या क्या आती हैं, अब हमारी नेक्स्ट टिप शुरू होती है। ऑब्जेक्ट आपकी क्या क्या देंगे, वो क्या क्या देने के चांसेस रहते हैं मैक्सिमम, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो ऑब्जेक्ट होती हैं थोड़ी मोटी मोटी ऑब्जेक्ट होती हैं, जैसे कि ये पेंसिल नहीं देंगे, वो पेन नहीं देंगे वहाँ पे रखा हुआ, ठीक है, किसी तरीके का कोई इरेजर वगैरह, छोटी मोटी ऑब्जेक्ट नहीं देंगे वो, वो आपकी मोटी मोटी ऑब्जेक्ट देंगे। जैसे कि आप देख सकते हो एक बोतल दे सकते हैं वो, ठीक है, या फिर एक टोकरी दे सकते हैं, तरबूज दे सकते हैं, एप्पल दे सकते हैं, पम्पकिन दे सकते हैं। तो इस तरीके की ऑब्जेक्ट देंगे, या गमला दे सकते हैं, कुर्सी दे सकते हैं, कोई टूटी हुई कुर्सी रख सकते हैं, कोई डेस्क रख सकते हैं छोटा सा, ठीक है, कोई लकड़ी की कुर्सी हो वो रख सकते हैं वहाँ पे।
ईंट या पत्थर रख सकते हैं कोई, ठीक है। इस तरीके की जो ऑब्जेक्ट्स हैं ना वो रख सकते हैं, पीछे ड्रेपरी रख सकते हैं, कोई भी कपड़ा हो सकता है बैकग्राउंड में, या बैकग्राउंड को ब्लैक कर सकते हो, ठीक है, या फिर वो वाइट बैकग्राउंड भी लगा सकते हैं पीछे। तो वो चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एक लिमका की बोतल रख दी थी सिर्फ, ठीक है, और एक बार गमला रख दिया था, एक बार टोकरी और पम्पकिन, ठीक है, फ्रूट्स रख दिए थे कुछ उसके सामने, लौकी हो गया। इस तरीके से वो सजावट करके रख सकते हैं। कोई अगर ऑब्जेक्ट आपके पास नहीं है ना घर में, कढ़ाई हो गई, कढ़ाई रख सकते हैं, कुकर रख सकते हैं, इस टाइप की चीज़ें रख सकते हैं, वो प्लेट रख सकते हैं। तो ये चीज़ें अगर आपके पास कुछ चीज़ें अगर नहीं है ना घर में अवेलेबल, तो आप उसको फ़ोटो में से प्रैक्टिस कर सकते हो, ताकि एटलीस्ट आपकी अंडरस्टैंडिंग बन जाए उस ऑब्जेक्ट को बनाने की, ठीक है। और बहुत हम चलते हैं बैकग्राउंड के ऊपर कि हमें बैकग्राउंड कैसे करना है। जब आप still life कर रहे हो तो बैकग्राउंड आपको डार्क रखना है, ठीक है। देखो आपके पास बैकग्राउंड में दीवार, दीवार कुछ भी हो सकती हो पीछे, हो सकता है दीवार के पीछे पैटर्न हो या दीवार बिल्कुल प्लेन हो, तो ऐसा नहीं करना कि आप वहाँ दीवार बना के आकर दीवार की बिल्कुल वो कर रहे हो, वो नहीं करना आपको। अगर वहाँ कुछ नहीं रखा हुआ पीछे तो सिंपली उसको डार्क कर देना है पीछे के बैकग्राउंड को। अगर वहाँ वाइट बैकग्राउंड रखा हुआ है तो उसको लाइट रखना है, तब आपको डार्क नहीं करना। लेकिन अगर पीछे ब्लैक कुछ कपड़ा है या ब्लैक चीज़ है या ब्लैक कुछ लगा रखा है तो आपको डार्क कर देना है। लेकिन अगर क्लोथ लगा रखा है, पीछे ड्रेपरी है, तो आपको कपड़े को बनाना है अच्छे से, उसको शेडिंग करनी है, ठीक है। ये नहीं करना कि आप उसको पूरा ब्लैक करके आ गए, ड्रेपरी है कपड़ा उन्होंने रखा इसलिए कि आप उसको करो, ठीक है। तो ये बहुत सारी इंपॉर्टेंट टिप्स थी, बहुत सारी एडवाइस थी जो मैंने आप आपके साथ इस वीडियो में शेयर करी है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें थी ये। I hope कि आपको उससे बहुत ज़्यादा हेल्प मिली होगी। इस तरह की और भी वीडियो मैं आगे भी लाता रहूँगा, आप उसको भी देखना, उससे भी आपको हेल्प मिलेगी। अब ये सब चीज़ें टिप्स वगैरह तो मैंने आपको बता दी, पर ये चीज़ें जब ही काम करेंगी जब आप उसको प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। प्रैक्टिकली जब तक इसको नहीं करोगे ना तब तक ये सिर्फ थ्योरी में ही रह जाएंगी सारी चीज़ें। तो उसको प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करके आप चाहो तो हमारे अकेडमी के नंबर पे अपना काम भेज सकते हो कि सर देखो मैंने ये काम किया, ये काम किया। हो सकता है मुझे कोई काम अच्छे लगे तो मैं आपके यूट्यूब चैनल पे भी शेयर करूँ उनको और उनको दिखाऊँ कि हाँ आपने वीडियो देखी, ये चीज़ें प्रैक्टिकली अप्लाई करी हैं, ताकि और बच्चों को भी मोटिवेशन मिले, वो भी अपना काम कर सकें। दूसरी बात, आप हमारी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो, bfa entrance की क्लासेस को। अगर आपको सीरियसली अपने एग्ज़ाम को इम्प्रूव करना है, आपको क्रैक करना है एग्ज़ाम को, नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना है अपने काम को, ड्राइंग को, सो आप हमारी क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हो। आप हमारी व्हाट्सएप कम्युनिटी है bfa की, उसको ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें कि कोई भी अपडेट होती है तो आपको तुरंत जो है प्रोवाइड कर दी जाती है कम्युनिटी के अंदर। तो टेलीग्राम कम्युनिटी और व्हाट्सएप कम्युनिटी दोनों को आप ज्वाइन कर सकते हो, दोनों का ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अकेडमी का नंबर आपको नीचे शो हो ही रहा होगा, साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में भी अकेडमी का नंबर मिल जाएगा, जिस पर आप अपना काम भेज सकते हो या bfa entrance classes के लिए आप जो है इंक्वायरी ले सकते हो। तो best of luck for your exam. इस बार एग्ज़ाम को हमें फोड़ के ही आना है। सो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना अपने सभी Artist दोस्तों के साथ, अपने सभी ग्रुप्स में शेयर करना, ताकि और लोगों की भी अच्छी खासी हेल्प हो सके।